नमस्कार, मैं सारिका श्रीवास्तव, स्वागत है आपका INN24 में। बढ़ते हैं आज की खबरों की ओर।
नमस्कार, मैं सोनी ओझा, आप देख रहे हैं INN24 NEWS। बढ़ते हैं आज की प्रमुख खबरों की ओर। निरसा प्रखंड क्षेत्र के बैजना पंचायत बैजना मांझी टोला में एक महिला पर डायन का आरोप लगाकर सह परिवार उसका सामाजिक बहिष्कार किया गया। पंडित परिवार ने इंसाफ के लिए थाना और पुलिस अधिकारियों से गुहार लगाई। गांव छोड़ने के फरमान के बाद परिवार ने 26 मार्च से रामकनाली में शरण ले रखी है। आरोप है कि रिश्तेदारों को गांव वालों ने डायन का आरोप लगा महिला और उसके परिवारों को परेशान किया। मारपीट तथा घर का मेन दरवाजा बंद करने की शिकायत मिलने पर बुधवार की शाम निरसा एसडीपीओ पीताम्बर सिंह खेरवार, निरसा थाना प्रभारी दिलीप कुमार यादव मामले की जांच करने बैजना गांव पहुंचे। पुलिस ने पंचायत के मुखिया पूनम देवी के देवर अजय पासवान, रंजीत पासवान को बुलाया। श्री खेरवार ने पंडित पक्ष व दूसरे पक्ष के ग्रामीणों से अलग अलग पूछताछ कर जानकारी ली। अधिकारियों ने पंचायत प्रधान और गांव के प्रमुख लोगों को बैठक कर मामले का समाधान करने को कहा। पूछताछ किए जाने के बाद पीड़ित परिवार ने पुनः दरवाजा खुलवाने की विनती की। इधर पंचायत प्रधान पूनम देवी के देवर अजय पासवान का कहना था कि पीड़िता के घर के एक तरफ का रास्ता जहां दीवार खड़ी की गई है वह उसके रिश्तेदार की जमीन है। वहीं संबंध में निर्णय थाना प्रभारी दिलीप कुमार यादव ने बताया कि दोनों पक्ष छोटी छोटी बात को लेकर तनाव उत्पन्न कर रहे हैं। पंचायत प्रधान सहित अन्य ग्रामीणों को गांव में बैठकर समस्या का समाधान करने की आग्रह की गई। कानून हाथ में लेने का अधिकार किसी को नहीं है। पुलिस सभी बिंदुओं पर छानबीन कर रही है। गणेश मंडारी ने कहा कि अजय पासवान दबंग किस्म के व्यक्ति हैं। थाना पुलिस मेरे हाथ में है। समाज को जो मैं कहूंगा वो करना होगा। उससे हमारा परिवार डरा सहमा है। बीते दिनों दो रोज से सब परिवार निरसा थाना में गुजर बसर कर रहे थे। आज सह परिवार निरसा पुलिस हम लोग को अपने घर सकुशल पहुंचा दी। पुलिस ने कहा कि अपनी सुरक्षा हमारी जिम्मेदारी है। पीड़िता का कहा है कि तुम्हारी मां को भगा दो, नहीं तो तुम्हारे साथ दुष्कर्म करेंगे।
डन ये इसको अलग करेगा अलग करेगा। अच्छा वो तो हो गया। फिर अभी दरवाज़ा बंद कर दिया बंद कर दिया। ये डन के चलते में तू कितना डन खाया है कितना ये खाया है। हाँ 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 आरोप लगा रहा हाँ हाँ।
आदमी कितना को अब खा गया है वो बता रहा है, आरोप लगा रहा है।
और क्या करता है लड़की यदि बोलता है जब नहीं जाता है तो बोल एक आदमी बोलता है तुम ऐसे करेगा वो बहन को गणेश के बहन को ऐसे रेप करके छोड़ देगा मार देगा।
बैजना पंचायत निरसा प्रखंड अंतर्गत आती है। एक गांव बैजना पंचायत में एक अपने रिलेशन के कहने को तो देवर हैं और इनके चाचा लगेंगे, जो गणेश के चाचा हैं, वो मेन दरवाज़ा इनका कईयों बरसों से चलते आ रहा था, जो आज दरवाज़ा को बंद कर दिया गया और उनकी माँ पर आरोप लगा रहा है कि ये डाइन है, कितने को खाए हैं। ये ये कानून अपने हाथ में लेके पूरे गांव को इकट्ठा करा दिए हैं, जो एक परिवार को दिन दहाड़े मारने का कोशिश किया गया, उस उन पर आरोप लगाया गया कि तुम्हारा घर के लड़की चाहे लेडीज़ को बलात्कार करेंगे। और और तो और गांव का लोग समाज को भी बोला गया कि यदि इस घर में जाते हैं, उस आदमी से रिलेशन रखते हैं तो दस हज़ार रुपया फाइन देना होगा। ये कहाँ का डिक्टेटरशिप है? कानून नाम का चीज़ भी है, इन लोग को ये डर नहीं है कानून से। आइए देखते गणेश क्या बता रहे हैं इस मामले को। क्या गणेश जी, क्या मामला है क्या?
मामला हम लोग का सोलह तारीख को थोड़ा सा झमेला हुआ था। उन लोग का होली था तो होली के टाइम में थोड़ा वो लोग पानी फेंक रहा था द्वार के पास। तो माँ बोलने गई कि देखिए यहाँ पर ये रखा हुआ सीमेंट रखा हुआ है, हम लोग का सीमेंट खराब हो जाएगा। तो इतने में वो लोग आरोप लगाने लगा कि मैंने तो ये डायन है, ये पूरा आदमी को खा जाता है, इसको मैंने सबक सिखाना चाहिए। तो कुछ आदमी मैंने घर घुसने का प्रयास कर रहे थे, जो कि मेरा परिवार उन लोग को रोक के रखा था द्वार के सामने में कि कि हमको पहले मारिए, इसको बाद में मारिए। तो बूढ़े आदमी कभी भी मार दीजिएगा इसको, पहले हमको मारिए। तो दल बल के साथ उन लोग को नहीं घुसने सका, मेरा परिवार रोक दिया। तो ये
तो किसको किस, किसके ऊपर आरोप बोला था कि मैं बलात्कार करूंगा? ये कौन बोला था?
ये संजय हांसदा बोले थे।
संजय हाजदा।
हाँ, धमकी दिए थे।
ये कौन है संजय हाजदा, कौन है?
संजय हांसदा जो बगल में है, देखिए घर उनका मेरा बगल में ही है, वही बोले थे।
अच्छा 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 पड़ोसी है, रिश्तेदार नहीं है।
पड़ोसी हैं, रिश्तेदार नहीं है।
अच्छा, क्या आपका चाचा इस इस लड़ाई में आपके चाचा क्या आपके विरोध में है क्या?
हाँ, मेरे चाचा मेरे खिलाफ हैं।
अच्छा,
वो मैंने जब से हम लोग ज़मीन बंटवारा हुआ है, वो वहाँ पर जो थाना हम लोग का जो फैसला हुआ था ज़मीन बंटवारा को लेकर के,
हाँ, तो यहाँ का मुखिया क्या बोल रहे हैं? मुखिया का क्या कहना है?
मुख मुखिया यहाँ के जो हैं, ये जो प्रतिनिधि हैं, उनका नाम है पूनम देवी। आ, पूनम देवी हैं।
मुखिया पूनम देवी।
उनके जो देवर हैं अजय पासवान, उन्हीं उनका कार्यभार संभालते हैं।
हाँ हाँ हाँ
तो उनका थोड़ा दबदबा है यहाँ बस्ती में, उन्हीं को ज़्यादातर लोग मानते हैं और वो सब जगह मेंटेनेंस करते हैं, उन्हीं के ऊपर में लोग उछल कूद कर रहे हैं।
हाँ हाँ
जैसे थाना को संभालना उसी के काम है, उन लोग वही करते हैं।
अच्छा अच्छा, थाना का दलाली भी उसी वही करता है।
यहाँ का बस्ती लोग को चढ़ा के रखे हैं। अरे हम।